कॉंग्रिस के वरिष्ट नेता और पूर्व सांसद जियोति रादित्तस सिंध्या लगतार चर्चा में बने हुए है सिंधिया को लेकर एक बार नहीं बलकि बार बार और लगातार ये चर्चे हो रही है कि ज्योती रादित्य सिंधिया अब कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्षपत की कमान अपने हातों में लेंगे लगतार ये खबर आ रही है कि जियोती रादिते सिंध्या को राहूल गांधी का उत्राधिकारी बनाकर कॉंग्रेस की कमान दे दी जाएगी हालाकि इन सब के बीच सिंध्या का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है जियोती रादिते सिंध्या का एक वाइरल वीडियो हर जगा चर्चा का विशय बना हुआ है इस वाइरल वीडियो में आखिर ऐसा क्या कुछ खास है चली ज़र आपको बताते हैं तरसल इस वीडियो में सिंध्या का एक अलगी अफतार नजर आ रहा है यहाँ पर सिंध्या ग्वालियर के सिंध्या स्कूल में छात्रों के बीच गोकाटिंग करते देखे गए सिंध्या परिवार द्वारा यहाँ पर जो स्कूल चलाया जाता है All Boys Boarding School ये 1956 में गठित किया गया था सिंधिया एजुकेशन सुसाइटी स्कूल का सनवरक्षक है जो ग्वालियर के किले पर स्थित है और इसी स्कूल में जियोती रादितिस सिंधिया जो है परतुमान अध्यक्ष है वहां पहुँचकर छातरों के बीच नजराए गो कार्टिंग करते हुए सिंधिया के वीडियो को सोशल मीडिया पर खासा पसंद किया जा रहा है और एक पार फिर से जियोती रादितिस सिंधिया के इस अफ्तार को देखकर उन्हें कॉंग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बना देने की मांग उठ पड़ी है SPN 9 News से मेगा की रिपोर्ट